दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, ये है vande bharat train का नया वर्जन जो कि है double decker vande bharat train. ये ट्रेन अभी की जो वंदे भारत ट्रेनें चल रही है, उनसे काफी ज्यादा अलग है, क्योंकि जो अभी की वंदे भारत ट्रेन है, उनमें चेयर फैसिलिटी दी गई है और ये जो double decker vande bharat train है, इसमें स्लीपर क्लास को भी ऐड किया गया है। ये कोई नॉर्मल स्लीपर क्लास नहीं है जो कि अभी की हमारी ट्रेनों में हमें देखने मिलता है। दरअसल ये जो double decker Vande Bharat express है, इसकी जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा फ्यूचरिस्टिक है। इसमें जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है वो है लाइट वेट एल्यूमिनियम बॉडी। दरअसल ये काफी ज्यादा खास टेक्नोलॉजी है जो कि ट्रेन को स्पीड प्रोवाइड करने में मदद करती है। ये दुनिया की सबसे लाइटेस्ट ट्रेन है। इसमें made in India safety system जो कि है कवच, उसको भी इंस्टॉल किया गया है। जिन्हें नहीं पता कि आखिर कवच सिस्टम काम कैसे करता है, तो उन्हें मैं ये जानकारी के लिए बता दूं। मान लीजिए एक ही ट्रैक पे दो ट्रेनें आ रही है आमने सामने से, कवच सिस्टम ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा और ये ब्रेक्स को अप्लाई कर देगा ट्रेनों में। इसके बाद दोनों ही ट्रेनें एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर रुक जाएगी अपने आप। इसी के साथ साथ ये जो नया वर्जन है वंदे भारत ट्रेन का, इसमें स्पीड को भी बढ़ा दिया गया है। अब जो वंदे भारत की टॉप स्पीड है वो है 240 किलोमीटर प्रति आवर की। रेलवे का ऐसा टारगेट है कि 2025 तक 400 नई वंदे भारत ट्रेन की वो मैन्युफैक्चरिंग का काम कंप्लीट कर दे। इस पर काम काफी ज्यादा तेजी से किया भी जा रहा है। हर हफ्ते एक नई वंदे भारत ट्रेन को लॉन्च किया जा रहा है। जो 400 वंदे भारत एक्सप्रेस है, ये एक दूसरे से काफी ज्यादा अलग होने वाले हैं। जैसे कि कुछ ट्रेनें सिर्फ चेयर कार्स होगी तो कुछ ट्रेनें स्लीपर क्लास होगी। में दो नए वर्जन और लॉन्च किए गए हैं, जो कि है पुशपुल ट्रेन और दूसरी है वंदे साधारण। दोनों ही ट्रेनों को लॉन्च भी कर दिया और इसकी जो टिकट कॉस्ट है वो काफी ज्यादा कम है कंपेरेटिवली वंदे चेयर कार्स के। इसी के साथ साथ रेलवे ने एक और एक नए कॉन्सेप्ट की वंदे भारत ट्रेन को लॉन्च किया है, जिसका नाम है वंदे मेट्रो, जो कि एक स्टेट के अंदर ही ट्रेवल करने के लिए हमें काम आएगी, मोस्टली एक सिटी से दूसरी सिटी में ट्रेवल करने के लिए, यानी कि हम इसे शॉर्ट डिस्टेंस वाली वंदे भारत एक्सप्रेस भी बोल सकते हैं। ये एक टाइप की हाई स्पीड मेट्रो ट्रेन होगी। भारत की इस मेड इन इंडिया ट्रेन की डिमांड ना सिर्फ हमारे देश में बढ़ती जा रही है, बल्कि दूसरी कंट्रियों में भी इसकी डिमांड बढ़ती ही जा रही है। इनमें से एक देश का नाम है सऊदी अरेबिया। इसी के साथ बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका जैसे देशों को भी भारत की made in India Vande Bharat train चाहिए। मैंने भारत को ऑर्डर भी दे दिए वंदे भारत ट्रेन को मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो सबसे बड़ा चैलेंज है रेलवे का वो ये है कि हर कंट्री के हिसाब से ट्रेन को डिजाइन करना पड़ेगा, इसमें काफी ज्यादा समय लगेगा, पर आने वाले टाइम में ये वंदे भारत एक्सप्रेस को भारत डेफिनेटली एक्सपोर्ट करने वाला है। बुलेट ट्रेन और यूरोपियन कंट्रीज की हाई स्पीड ट्रेनों को काफी हद तक टक्कर देती है। दोस्तों, ये थी एक छोटी सी अपडेट, इस पर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जय हिंद।